Hello Friends, Health and Good Nutrition Corner में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, आशा है आप सब अच्छे होंगे, कमेंट सेक्षन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज का हमारा टॉपिक है स्वस्त रहने के कुछ नियम। आज की busy schedule पर लोग अपने स्वास्ते पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। हम अस्वस्त रहने लगे हैं। इन सब के कारण हमें विभिन प्रकार की बिमारियों से जूजना पड़ रहा है। आज हमें स्वस्त रहने के लिए अपना ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है। तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें। स्वस्त रहने के लिए हमें कुछ बातों का ख्याल रखना होता है, कि हम स्वस्त जीवन जी सकें। आज हम कुछ ऐसे नियम बताएंगे जो स्वस्त रहने के लिए बहुत जरूरी हैं। तो आईए इन्ही नियमों के साथ वीडियो की सुरुवात करते हैं। संतूलित आहार लें। यह बात तो आप भी मानेंगे कि हमारे खान पान का सीधा असर हमारे स्वस्त पर पड़ता है। उधारन के लिए यदि हम तली भुनी चीजे, कोल्डरिंग, चंगफूर, पीजा वर्गर आदी का सेवन करते हैं। तो ऐसे में हमारे शरीर में वसा बढ़ने लगती है। यह चीजें हमें ना सिर्फ मोटा करते हैं, बल्कि हमें कई बीमारियों की तरफ भी ले जाते हैं। तरफ यदि हम अपने अहार में हरी सबजियां, अंडे, दूद, दही, फल, आदी को शामिल करते हैं और इनका सेवन करते हैं तो ऐसे में ना सिर्फ हम फिट रहते हैं, बल्कि बीमारियों से भी दूर रहते हैं। इसलिए अपने अहार को संतूलित रखना बेहत जरूरी है। अपने अहार में संतूलित मात्रा में प्रोटीन्स, विटामिन्स और अन्य मिनरल्स की मात्रा आवश्च शामिल करनी चाहिए। सेकिंड पॉइंट प्रयाप्त नीद लें। उठ भी जाते हैं, तब भी हमारी नीद पूरी होगी जाती है। पर सोने और समय पर उठने से ना सिर्फ सारी एक लाब मिलते हैं, बलकि इस से कई मानसिक लाब मिलते हैं। इसके दोरा हम सखरात्मक महसूस कर सकते है। स्वस्त रहने के लिए समय के अनुसार काम करना चाहिए जैसे समय पर नास्ता करने की आदर डालने चाहिए एक रिसर्च में इस बात की पुज़िक की गई है कि जो लोग नास्ते में पोशन से भरी चीजें लेते हैं वे पूरा दिन तरोताजा महसूस करते हैं इसी के साथ उनका वजन भी संतुलित रहता है सुबह नास्ता करने से हमेश समपूर दिन उरजावान होने की अनुभूती होती है इसी के साथ चिड़चिड़ा पन भी दूर रहता है स्वस्त रहने के लिए प्रयाप्त जल का सेवन करना चाहिए ज्यादा तर देखा गया है लोग सुबह उठकर सबसे पहले चाए कॉफी पीते हैं स्वास्ते के नजरिये से यदि देखा जाए तो ये आदते सही नहीं है सुबह काल खाली पेट चाय नहीं पीने चाहिए बलकि चाय पीने से पूर्व खाली पेट गुनगुने पानी का सेवन करना ज़्यादा बहतर है एक व्यस्क व्यक्ति को 5-6 लीटर पानी का सेवन करना चाहिए पानी का सेवन करने से हमारे शरीर में मौजूद विशाक पदार्थों को निकलने का माध्यम मिल जाता है शरीर में जल की मातरा को पूर करने के लिए फलो और सबजियों के जूस का भी सेवन कर सकते हैं 5- वर्काउट या व्ययायाम करें स्वस्त रहने के लिए वर्काउट अत्यान्त आविश्यक है हमें प्रति दिन 30-40 मिनट तक व्यायाम एक्सरसाइज करने जाहिए प्रति दिन व्यायाम करने से शरीर में उर्जा की एक प्रणाली बनी रहती है इसके अलावा यदि सरीर में एक्स्ट्रा फैट या वसा मौजूद है तो वह भी खतम हो जाता है यदि आप बिल्कुल भी व्यायाम नहीं करते हैं तो कोशिश करें कि आज से आप व्यायाम करने की शुरुआत करें शुरुआत के समय भले ही आप चार से पांच मिनट व्यायाम करें लेकिन इसकी आदत अवस्चे डालें योगा तथा ध्यान लगाना एक अच्छी प्रिक्रिया मानी गई है थैंक यू फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में